11. धातुएं ऐसे तत्व हाइड्रोजन के अतिक्त जो इलक्टॉन को त्याग कर धनायन बजान करते हैं धातु कहलाते हैं धातुएं सामाने तहा चमकदार अधातवर्धिये तथा तन्य होती है धातुएं उश्मा एवं विद्यूत की सुचालक गुट कंड़क्टर्ज होती है चांदी विद्यूत का सर्वस्रेश्ट सुचालक है धातुएं में विद्यूत चालकता घट्टे क्रम में होती है चांदी सीसा की उश्रमिये एवं विद्विद चालकता सबसे कम होती है धातूं के ऑक्साइड की प्रकर्टी क्षार किये होती है अप बाद क्रोमियम ऑक्साइड CR2O3 की प्रकर्टी अमली होती है AI, ZN एवं PB के ऑक्साइड उभह धर्मी M-4-Terek होते हैं धातूं प्राया तनू अमलों से हाइड्रोजन विस्थापित होती करती है तामबा तनू हाइड्रोक्लोरिक अमल के साथ अभिक्रिया नहीं करती है धातूं की प्राप्ती इत्विकी भूपरपटी धातूं का मुख्य स्त्रोथ है भुपरपटी में मिलने वाले धातूं में अलुमीनियम 7%, लोहा 4%, एवं केल्शियम 3% का क्रमशाहा प्रधम द्वीतिय एवं त्रितिय स्थान है खनिज मिनिरल्स भू परपटी में प्राकरतिक रूप से पाय जाने वाले तत्वों का या यौगिकों को खनिच कहते हैं आयस्क ओरस वो खनिच जिनसे धातूं को सुगमता पूरवक तदा लापकारी रूप में निशकर्शित किया जा सकता है आयस्क कहलाते है यहां पर आयस्क से धातू निशकर्शन में प्रयुक्त चरण दर्शाए गए हैं जो इस प्रकार है आयस्क आयस्क का सांद्रण आयस्क का सांद्रण तीन भागों में बाटा गया है एक उच अभिक्रियाशी लवस्तु में इसके भी दो भाग हैं गलित धातू का विद्युत अभघटन तथा शुद्ध धातू मध्यम अभिक्रियाशील धातू ये भी दो प्रकार की होती है कार्बोनेट आयस्क तथा सल्फाइड आयस्क कार्बोनेट आयस्क से निस्तापन तथा सल्फाइड आयस्क से भरजन इन दोनों से तीन तरीके की धातू निकलती है धातू का ओक्साइड, धातू का अबगटन तथा धातू का शोधन तीसरा भाग आता है निम्न अभिक्रिया शील धातूें जिनसे सलफाइड अयस्क, भर्जन, धातू और परिशकरण होता है ये थे अयस्क से धातू निशकरशन में प्रयुक्त चरण इससे जुड़ी और अधिक जानकारी के लिए आप अपने मित्र से संपर्ख कर सकते हैं प्रिष्ट 349, धातू कर्म मैटाल, लडगी अयस्कों से धातू के निशकरशन तथा परिशकरण में समिलत विभिन प्रकर्मों को धातू कर्म कहते हैं गैंग अयस्क में मिले अशुद्ध पदार्थ को गैंग कहते हैं फ्लक्स आयसक में मिले गैंग अशुद्ध पदार्थ को हटाने के लिए बाहर से मिलाए गए पदार्थ को फ्लक्स कहते हैं धातुमल Slag गैंग एवं फ्लक्स के मिलने इसे बने पदार्थ धातुमल कहलाता है निस्तापन Calcination इस प्रक्रिया में धातु के आयस्क को उसके द्रवनांक MP से नीचे के ताप पर गर्म करते हैं ताकि आयस्क में मिले वाशपशील अशुद्धियां दूर हो जाएं भरजन, रोस्टिंग इस प्रक्रिया में धातु के आयसको को गर्म हवा की उपस्तिती में उसके द्रवनांग से नीचे के ताप पर गर्म करते हैं ताकि इसमें मिले अशुद्धी ऑक्सिकृत, ऑक्सिडाइज हो जाएं S. Smelleting Smelleting इस प्रक्रिया में धातु कोक एवंफलक्स की उपस्तिती में उसके द्रवनांग से उपर के ताप पर गर्म करते हैं जिससे शुद्ध धातु प्राप्त होती है सक्रियता श्रेणी वो सूचि है जिसमें धातू की क्रिया शील्ता को अवरोही क्रम में विवस्थत किया जाता है कार्बोनेट अयस्क को निस्तापन कैल्किनेशन द्वारा धातू ऑकसाइड में परिवर्तत किया जाता है और सल्फाइड ऐस्क को भर्जन रोस्टिंग द्वारा धातू औकसाइड में परिवर्थित किया जाता है धातू औकसाइडों को कार्बन, एलिमीनियम अत्वा विद्युत अभघटनी अपचैन द्वारा धातू में अपचैत किया जाता है सोडियम, पोटेशियम तथा केलशियम धातूं को उनके गलित क्लोराइडों के विद्यूत अबघटन द्वारा निशकर्शित किया जा सकता है जबकि अलुमीनियम धातूं को उसके गलित ऑक्साइड के विद्यूत अबघटन द्वारा निशकर्शित किया जाता है गलित लवडों के विध्युत अब घटन के दौरान शुद्ध धातू कैथोड पर निक्षेपित होती है संक्शारण धातूओं का उनकी सतह पर वायू एवं आदरता के प्रभाव द्वारा नश्ठ होना संक्शारण कहलाता है लोहे में जंग लगना तांबा की सतहा पर हरे रंग की परचड़ना एवं चांदी की वस्तुए को काली हो जाना संक्शारण के उधारण है लोहे में जंग लगना रासाइनिक परिवर्तन का उधारण है जंग लगने से लोहे का भार बढ़ जाता है लोहे में जंग लगने में बना पदार्थ Ferisopharic Oxide Fe2O3XH2O होता है यानि जलके अडूओं की संख्या X बदलती रहती है पेंट करके तेल लगाकर ग्रीज लगाकर यश दलेपन, क्रोमियम लेपन, एनौडी करण या मिश्र धातू बनाकर लोहे को जंग लगने से बचाया जा सकता है नोट, यश दलेपन लोहे एवं इस पात को जंग से सुरक्षत रखने के लिए उन पर जस्ते की पतली परत चड़ाने की विधी को यश दलेपन कहते है सकरियता श्रेनी धातूँ की सापिक्ष अभिक्रिया सील था के पोटेशियम सबसे अधिक अभिक्रिया सील NA, सोडियम, CA, कैल्शियम, Mg, मैगनेशियम, ऐलुमीनियम, AL, ZN, जस्ता ये सब सबसे अधिक अभिक्रिया सील करते हैं लोहा, सीसा, F, लोहा, F, E, सीसा, PB, हाइड्रोजन, H, C, U, तांबा, H, G, पारा, घर्टी अभिक्रियाशीलता में, चांदी, A, G, A, U, सोना, सबसे कम अभिक्रियाशील, धातू और निश्कर्षन की विधी, K, N, A, C, A, M, G, A, L, निश्कर्षन की विधी, विध्युत अभगटन, Z, N, F, E, P, B, C, U, निश्कर्षन की विधी, कार्बन के उप्योग से अपचैन, A, G, और A, U, प्राकृतिक अवस्था में उपस्तित, प्रिष्ट 350 रामबा वायू में उपस्तित आद्र कार्बन डाय ऑक्साइट के साथ अभिक्रिया करता है, जिससे इसकी सतह से बूरे रंग की चमक धीरे-दीरे खत्म हो जाती है, तता इस पर हरे रंग की परत चड़ जाती है, ये हरा पदार्थ कॉपर कार्बनेट होता है, खुली वायू में कुछ दिन छोड़ देने पर सिल्वर की वस्तों में काली हो जाती है, सिल्वर का वायू में उपस्तित सल्फर के साथ अभिक्रिया कर सिल्वर सल्फाइट की परत बनाने के कारण ऐसा होता है, धातू प्रदूशक, कुछ भारे धातूएं जल में घुल कर उसे प्रदूशित करती हैं, जैसे कैडमियम, सीडी, लेड, पीबी, तथा पारा, एचजी, सीडी एवं एचजी, गुर्दो को नश्ट कर देते हैं, पीबी, गुर्दो, जिगर, मस्तिश्क तथा, केंद्रिय तंत्रि का तंत्र को प्रभावित करते हैं, धातूओं से संबन्दित विविद्ध तत्ये, टंग्स्टन का संकेत डबलू होता है, इसका गलनांख लगबग 3500 डिग्री सेल्सियस होता है, भारत में टंग्स्टन का उतपादन राजस्थान स्थित देगाना खान से होता है, तंग्स्टन धंतू के अपचैन को रोकने के लिए बिजली के बल्प से हवा निकाल दी जाती है जिर्कोनियम धातू अक्सिजन तथा नाइट्रोजन दोनों में जलते हैं बेडीलियाइट जिर्केनियम का आयस्क है निउट्रोनों को अवशोशित करने के गुणों के कारण जिर्कोनियम, कैडेमियम एवं बोरॉन का उपयोग नाभी के रेक्टर में किया जाता है बेराइल बेरीलियम धातू का मुख्य आयस्क है फ्रांसियम एवं रेडियो सक्रिय द्रव धातू है स्टेनस सलफाइड SNS2 को मोसाइक गोल्ड कहते हैं इसका प्रयोग पेंट के रूप में किया जाता है टिन अपरूपता प्रदर्शित करता है सबसे भारी धातू ओसीमियम ओस है और प्लेटिनम सबसे कठोर धातू है बेरियम हाइडरोकसाइड को बेराइटा वाटर कहते हैं बेरियम सलफेट का उप्योग बेरियम मील के रूप में उदर के X-ray में होता है आतिश बाजी के दौरान हरा रंग बेरियम की उपस्तिती के कारण होता है आतिश बाजी के दौरान लाल चटक रंग, क्राइमसॉम्स, रेट कलर्ज, स्ट्रॉन्शियम, S.R. की उपस्तिती के कारण उत्पन होता है लीथियम सबसे हलका धातविक तत्व है, ये सबसे प्रबल अपचायक होता है चांदी, A.G., Sona, A.U., Tamba, C.U., Platinum, P.T. तथा बिस्मत, B.I. अपने क्रम, अभिक्रिया, शीलता के कारण स्वतंत्र अवस्ता में पाए जाते हैं गोल्ड, Platinum, सिल्वर तथा मरकरी उत्कृष्ट धातुए हैं धातुओं में सबसे अधिक आघात वर्धिय सोना, A.U. वा, चांदी, A.G. होते हैं पारावा लोहा विद्युद्धारा के प्रभा में अपेक्षकृत अधिक प्रतिरोध उत्पन करते हैं चांदी एवं तांबा विद्युद्धारा का सर्वोत्तम चालक है एलुमीनियम का सर्वप्रतिम प्रथकरण 1827 इस्वी में हुआ था प्यासवा लहसुन में गंध का कारण पोटेशियम की उपस्तिती है कार्नोटाइट का रासानिक नाम पोटेशियम यूरेनिल वेंडेट होता है कैंसर रोक के इलाज में कोबाल्ट के समस्थानिक का उपयोग होता है मेटलाइट निकेल धातु का अयस्क है सोडियम पर आकसाइड का उपयोग पंडुबी जहाजों तथा अस्पताल आदी की बंध हवा को शुद्ध करने में होता है प्रिष्ट 351 ग्रीनो काइट कैडेमियम का अयस्क है कैडेमियम का प्रयोग नाभ की रियक्टरों में न्यूट्रॉन मंदक के रूप में संगराहक बैटरियों में तथा निमन गलनांग की मिश्रधातु बनाने में होता है एक्टिनाइट्स रेडियो सक्रिय तत्वों का सम्हू होता है विश्व प्रसिद एफिल टावर का आधा स्टील वा सीमेंट का बना है थूलियम का संकेत टीयम होता है रेडियम का निश्कर्शन पिंच ब्लेंड से किया जाता है मैडम क्यूरी ने पिंच ब्लेंड से ही रेडियम का निश्कर्शन किया था वाजुयान की निर्मान में प्लेडियम धातु प्रयोगत होती है गैलियम धातु कमरे के तापपर द्रव अवस्था में पाय जाता है सेलिनियम धातु का उप्योग फोटो इलेक्रिक सेल में होता है साइट्रो कॉम में लोहा उपस्थित होता है जियोलाइट का प्रयोग जल को म्रदू बनाने में किया जाता है तिन अपरूपता प्रदर्शत करता है अधिकान संक्रमन धातू, टांसेशन एलिमेंट्स और उनके रियोगिक रंगीन होते हैं पोटेशियम कार्बनेट केटू सीयो थ्रू को पल एश कहते हैं नाइक्रोम, निकल, क्रोमियम और आयरन का मिश्ट धातू है विद्यूत हीटर की कुंडली नाइक्रोम की ही बनी होती है क्रोमिक अमल का रासायनिक नाम क्रोमियम ट्राय ओक्साइड है ब्रिटेनिया धातू, एंटीमनी, Sb, तांबा वा टिन, Sn की मिश्ट धातू है बारूत 75 प्रतिशत, पोटेश्यम, नाइट्रेट, 10 प्रतिशत, गंधक्वा, 15 प्रतिशत, चारकोल, एवं अन्य पदार्थों का मिश्टन होता है बैबिट धातू में 89 प्रतिशत, टिन, 9 प्रतिशत, एंटीमनी, वा 2 प्रतिशत, तांबा होता है समू एक के तत्वक्षार धातूएं अलकैली मैटल्स कहलाते हैं और इसके ड्राइ हाइड्रॉक्साइड एक्षारिये होते हैं जबकि समू द्वीतिये के तत्वक्षारिये म्रिदा धातूएं अलकैलाइन अर्थ मैटल्स कहलाते हैं ताइटेनियम को रणीतिक धातू स्ट्रेटेजिक मेटल कहते हैं क्योंकि इसका उपयोग रक्षा उत्पादन में होता है। ये इस पात के बराबर बजबूत लेकिन भार में उसका आधा गुण वाला हो धातू है। वायूयान का फ्रेम तथा इंजन बनाने में नाबिकी रेक्टरों में इसका उपयोग होता है। फ्लेश बलबो में नाइट्रोजन गेस के वायू मंडल में मैगनेशियम का तार रखा जाता है। एलिमीनियम हाइड्रो अकसाइड कपड़ों को आ दहाय बनाने तथा जलरोध कपड़े तयार करने में उप्योग किया जाता है कैल्शियम कार्बाइट पर जल की प्रतिक्रिया से एसी टिलीन गैस उत्पन होती है पिटवा लोहा रॉच आइरन में कार्बन की मादरा सबसे कम 0.122 से 0.25 रहती है अतहा ये अपेक्षक्रत शुद्ध होता है आइरन तृत् के साथ अलुमीनियम की अभिक्रिया का उप्योग रेल की पट्रे एवं बशीनी पुर्जों की दरारों को जोडने के लिए किया जाता है इस अभिक्रिया को थर्मिट अभिक्रिया कहते हैं शरीर में लोहे की कमी से एनीमिया तथा अधिक्ता से लोहमयाता रोग उत्पन हो पानव शरीर में तांबा की मात्रा में वृद्धी होने पर विलसन रोग हो जाता है। पानव शरीर की क्रीम बनाने में किया जाता है। चांदी अंडे में उपस्तित गंधक से प्रधिक्रिया कर काले रंग का सिल्वर सलफाइड बनाती है। सोना को कठोर बनाने के लिए उसमें तांबा या चांदी मिला जाता है। शुद्द सोना 24 करेट का होता है। आभुशन बनाने के लिए 22 करेट सोने का उप्योग होता है। आइरन पाइराइडस FES2 को जूटा सोना या बेवखुफों का सोना कहते हैं। स्वन लेपन में पोटेशियम औरीस रसायनिट का प्रयोग विद्युत अबगट के रूप में होता है। आरिक क्लोराइड का उप्योग सर्प विश्यरोधी सुई बनाने में होता है। अम लगम नहीं बनाता है। ट्यूब लाइट में समानतहा पारा का वाश्प और आरगन गैस भरी रहती है। सीसा सबसे अधिक स्थाई तत्व है। इसका उप्योग कागस पर लिखने में होता है। लेड आर्सिनिक नामक मिश्रदातू का उप्योग गोली बनाने में होता है। लेड ऑकसाइड का लिथार्ज कहा जाता है। जो एक अवभय धर्मी ऑकसाइड है। इसका उप्योग रबर उद्योग में स्टोरेज बैटरी के निर्मान में तथा फ्लिंट कांच बनाने में होता है। बेसिक लेड कार्बोनेट को वाइट लेड कहा जाता है, इसे सफेदा के नाम से भी जाना जाता है। लेड टेट राई थल का उप्योग अप स्पोर्टन रोकने में किया जाता है। रेडियो सक्रियता प्रदर्शित नहीं करता है। कोशिमा एवं नागासाकी पर गिराए गए परमाणू बम इसी से बने हुए थे। प्रश्ट तीन सो तीरेपन। करता है। करता है। करता है। करता है। करता है।